कैसे हो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल के ऊपर। दोस्तों पहली बार इस चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब कर लो और बेल बटन यूज़ कर लो ताकि आने वाले कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए और पैसे कमाने का कोई भी मौका आप गंवा ना दो। अगर आपको भी आपके कोई स्टॉक के ऊपर कोई भी क्वेरी पूछना है या कोई भी डाउट है आपको, तो यहाँ पर एवरी वेडनेसडे को एंड सैटरडे या तो संडे को वीक में दो बार हम लाइव सेशन करते हैं। आप यहाँ पर आइए, अपने क्वेश्चन पूछिए, मैं ज़रूर से आप लोगों को गाइड करूँगा। अभी आप लोगों को व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम में भी जुड़ना है तो डिस्क्रिप्शन में दोनों का लिंक अवेलेबल है, उसके ऊपर क्लिक करते ही आप हमारे साथ जुड़ जाओगे। सो टाइटन के अंदर चार्ट का स्ट्रक्चर मैं देख रहा हूँ। सबसे पहले हायर टाइम फ्रेम का चार्ट का स्ट्रक्चर मैं देखता हूँ तो अभी भी फुल स्ट्रेंथ अवेलेबल है और वीकली चार्ट्स के ऊपर भी चार्ट का स्ट्रक्चर मैं देखता हूँ तो स्ट्रेंथ अच्छा बना हुआ है, कोई ऐसा खराब ही नहीं है। लेकिन जो अब रिसेंटली अगर मैं बात करता हूँ इस स्टॉक का तो लोअर लेवल 200, 2200 के आसपास से काफ़ी बढ़िया मोमेंटम इसने प्ले किया है और ऑलमोस्ट 2690 तक ये स्टॉक्स निकल गया है। तो मेरे हिसाब से अभी थोड़ा कंफर्मेशन मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि यहाँ से और थोड़ा सेलिंग हो सकता है। तो मेरे हिसाब से अभी कुछ भी करना ठीक नहीं है, वेट एंड वॉच किया जा सकता है इस स्टॉक के ऊपर, अभी जिस तरह से चार्ट के स्ट्रक्चर है उस हिसाब से। और इस स्टॉक के अंदर कंफर्मेशन जो लक्ष्मण रेखा जो मैं बता रहा हूँ वो है 2500 रुपीज़ का लेवल। जैसे ही ये लेवल्स ब्रेक होते हैं 2500 रुपीज़ के, आपको थोड़ा डाउनफॉल भी इस स्टॉक के अंदर दिखाई दे सकता है और डाउनफॉल भी दिखाई देता है तो फिर वो बाइंग अपॉर्चुनिटी के तौर के ऊपर हमें देखना चाहिए। अच्छे बाइंग अपॉर्चुनिटी के लेवल 2400 के आसपास दिखाई दे रहे हैं, तो मेरे हिसाब से अभी कुछ भी करना ठीक नहीं है। 2500 वेट एंड वॉच लेवल है, तो वो लेवल आप लोग वे नोट करके रखिए। और कंफर्मेशन भी यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि कंफर्मेशन क्या है इस स्टॉक के लिए 2650 रुपीज़। सो जैसे ही 2000, जब तक 2650 रुपीज़ के ऊपर सस्टेन नहीं करता है, मेरे हिसाब से हायर लेवल्स आपको नहीं देखने को मिलेंगे और स्टॉक के अंदर साइडवेज मूव आने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हाई है। तो एज पर माय एक्सपेक्टेशन कि काम करना है तो 2500 के नीचे ही काम करना चाहिए और अच्छे लेवल्स 2400 के आसपास है। लेकिन जब तक स्टॉक 2500 ब्रेक नहीं करेगा तब तक डाउनफॉल हमें देखने को नहीं मिलेगा। तो मेरे हिसाब से वेट एंड वॉच कीजिए टाइटन के अंदर, अभी कोई भी ट्रेड अवेलेबल नहीं है। 2500 के नीचे जाता है तो फिर आप ज़रूर से पूछ सकते हो और 2400 के आसपास बाइंग की अपॉर्चुनिटी अच्छी दिखाई दे रही है।
मैं जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ उसका डेमो लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, वो वीडियो देखिए, नॉलेज एक्वायर कीजिए, फिर काम कीजिए। कोई भी एक मेंटर चूज़ कीजिए, सीखिए और सीखने के बाद काम कीजिए।